ये वीडियो तेरह मार्च दो हज़ार बाईस की recorded है और वीडियो रिकॉर्डिंग की location sector A overseas east के कॉर्नर से है। अस्सलाम वालेकुम, this is Amir Rafiq from five G Properties, जो कि capital smart city और लाहौर स्मार्ट सिटी का नंबर वन सेल्स पार्टनर है। capital smart city की मैनेजमेंट ने दो हज़ार उन्नीस में ओवरसीज़ डिस्ट्रिक्ट को पाकिस्तान में इंट्रोड्यूस करवाया। पहली दफ़ा पाकिस्तान में exclusively for overseas Pakistanis overseas district को लॉन्च किया गया, जिसका नाम overseas east है। दो हज़ार उन्नीस में ही सोल्ड आउट होने वाला overseas east के सेक्टर ए में आप इस टाइम देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा विलास अंडर कंस्ट्रक्शन है। इनमें से कुछ विलास दो कनाल के हैं और कुछ विलास दस मरला के हैं। ये सेकंड स्ट्रीट पर जो तीन विलास आप देख रहे हैं ये मॉडल विलास हैं, जो कि जल्द कैपिटल हिल्स में लॉन्च कर दिए जाएंगे। सेक्टर ए कम्प्लीटली डेवलप्ड है, गैस, बिजली, पानी की लाइंस बिछ चुकी हैं, पार्क्स रेडी हैं और मौके पर आप प्लॉट परचेज करके पोजेशन ले सकते हैं। सेक्टर ए में प्लॉट पैंतालीस लाख से लेकर सैंतालीस लाख रुपए के बीच में है। सेक्टर ए का प्लस पॉइंट एक सौ अस्सी फीट की रोड प्लस एक सौ बीस फीट की are one road connect कर रही है। और आप जो आप अपनी स्क्रीन के ऊपर सेक्टर देख रहे हैं वो है सेक्टर के। ये सेक्टर भी दस मरला का है। सेक्टर के सेवेंटी परसेंट डेवलप्ड है और रिमेनिंग थर्टी परसेंट लैंड एक्वायरेशन की फेज़ में है। डेवलप्ड एरिया में पानी, बिजली, गैस की पाइपलाइन बिछ चुकी है, पोजेशन के लिए रेडी है और प्लॉट प्राइस सेम है पैंतालीस लाख से सैंतालीस लाख के बीच में। सेक्टर के और सेक्टर ए के बीच में एक खूबसूरत लीनियर park बनने जा रहा है, जिसकी खूबसूरती का अंदाज़ा आप बहुत जल्द अपनी स्क्रीन पर देख पाएंगे। सेक्टर के में चार मरला कमर्शियल के प्लॉट्स ही हैं, जिनकी प्राइस ninety to ninety five lakh rupees है इंक्लूडिंग प्रॉफिट। इसी तरह सेक्टर ए में भी चार मरला कमर्शियल्स की कीमत नब्बे से पचानवे लाख रुपए है। और अब जो आप अपनी स्क्रीन के ऊपर एक खूबसूरत सी बिल्डिंग देख रहे हैं, ये वो स्कूल है स्मार्ट स्कूल, जिसका capital smart city ने रिसेंटली अनाउंसमेंट कर दी है, जिस स्कूल सीरीज़ का नाम स्टेम स्कूल है। स्मार्ट टेक्नोलॉजी से लेस यहाँ पर बच्चों को टैबलेट्स के ऊपर पढ़ाया जाएगा। इसी तरह वालिदैन स्कूल में लगे कैमरों के ज़रिए अपने बच्चों को लाइव देख पाएंगे। और सबसे बेहतरीन चीज़, स्कूल की जो बस होगी उसमें लाइव ट्रैकिंग का ऑप्शन भी होगा। और ये रहा वो लीनियर park जिसका मैं आपसे तज़किरा कर रहा था। बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइंड लीनियर park, जिसको capital smart city ने फर्स्ट टाइम पाकिस्तान में इंट्रोड्यूस करवाया है। लीनियर park का कंसेप्ट लोगों को मुतवज्जा करना है, पैदल चलें, शॉपिंग करें, खाएं पिएं और आउटडोर तफरी करें। ये स्कूल overseas east के सेक्टर बी में है। सेक्टर बी एक कनाल का ब्लॉक है जिसमें पोजेशन हंड्रेड परसेंट दे दी गई है। पानी, बिजली, गैस की पाइपलाइन मुकम्मल बिछ चुकी हैं, पार्क्स रेडी हैं, हंड्रेड परसेंट अवेलेबल है पोजेशन के लिए। सेक्टर बी में एक कनाल प्लॉट की कीमत सत्तर से पचहत्तर लाख रुपए है। सेक्टर बी बहुत ही खूबसूरत लोकेशन के ऊपर है जिसके सामने ग्रैंड park है। सेक्टर बी का एक और प्लस पॉइंट, इसके सामने मेट्रो बस स्टॉप भी मौजूद है। और अब जो आप अपनी स्क्रीन के ऊपर ओवरहेड वाटर टैंक देख रहे हैं, इसका डिज़ाइन जर्मनी से इंपोर्ट किया गया है। इस ओवरहेड वाटर टैंक के अंदर सेंसर्स मौजूद हैं जिसमें ट्वेंटी फोर सेवन वाटर की क्वालिटी को मॉनिटर किया जाता है। इसी सेक्टर के के अंदर आप देख सकते हैं करंटली एक कनाल के विलास अंडर कंस्ट्रक्शन है। ये विलास capital smart city ने इंस्टॉलमेंट्स पे लॉन्च किए थे तीन साल की, और अल्हम्दुलिल्लाह जिनकी instalments more than fifty percent हो गई हैं उनका पहला लेंटर डल चुका है। जैसे जैसे क्लाइंट्स अपनी इंस्टॉलमेंट्स पे करते जाते हैं, capital smart city उसी तरह विला की कंस्ट्रक्शन पर काम तेज़ कर देता है। capital smart city में इन तमाम विलास की बैलेटिंग मई दो हज़ार बाईस में होगी। और ये मस्जिद जो आपने अपनी स्क्रीन के ऊपर देखी है, ये सेक्टर सी overseas east में है। और अब हम जिस सेक्टर की तरफ जा रहे हैं वो है सेक्टर जे। सेक्टर जे भी ब्लॉक के की तरह सेवेंटी परसेंट डेवलप्ड है। डेवलप्ड एरिया में भी पानी, बिजली, गैस की लाइंस मौजूद हैं और यहाँ पर प्लॉट ऑन कैश रीसेल पर अवेलेबल हैं जिनकी price seventy two seventy five lakh rupees है। इसी तरह remaining thirty percent area currently under acquisition phase में है। और ब्लॉक जे में दो कनाल के बहुत ही लिमिटेड प्लॉट्स भी मौजूद हैं। दो कनाल के प्लॉट्स बहुत ही लिमिटेड हैं जिनकी अवेलेबिलिटी बहुत ही मुश्किल है। सेक्टर जे में छः और आठ मरला के प्लॉट्स हैं जिनमें आठ मरला कमर्शियल पर अभी पोजीशन तो मिला नहीं, लेकिन ऑन पैंतालीस से पचास लाख रुपए है। और इसी तरह छः मरला के ऊपर चालीस से पैंतालीस लाख रुपए का प्रॉफिट चल रहा है। और अब हम जिस ब्लॉक की तरफ जा रहे हैं वो है sector C. Capital smart city में सबसे तेज़ी से डेवलप होने वाला सेक्टर सेक्टर सी दस मरला का सेक्टर है। सेक्टर सी में लीनियर park के अलावा दो छोटे पार्क्स भी मौजूद हैं। ये तमाम विला जो आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, ये सोसाइटी ने तीन साल की किस्तों पे दिए थे। Sector C hundred percent possessionable block है जिसमें पानी, बिजली और गैस की पाइपलाइंस बिछ चुकी हैं। सेक्टर सी का पहला हाफ विलास पर मुश्तमिल है और सेकंड हाफ प्लॉट्स के ऊपर मुश्तमिल है। कुछ विलास पर सेकंड फ्लोर का लेंटर भी डल चुका है। और आए इसको जूम इन करें तो आप देख सकते हैं करंटली वर्कर्स अपना काम कर रहे हैं और नॉन स्टॉप इन विलास के ऊपर कंस्ट्रक्शन की अपडेट हो रही है। इन्हीं विलास के पीछे आप एक प्लाजा देख रहे होंगे, ये है लेक व्यू हाइट्स, जिसको सोसाइटी ने अभी तक लॉन्च नहीं किया, लेकिन सोसाइटी ने कंस्ट्रक्शन का काम शुरू कर दिया है, क्योंकि यहाँ पर सोसाइटी बहुत जल्द इसके ग्राउंड फ्लोर में अपना हेड ऑफिस शिफ्ट करने जा रही है। इस प्लाजा की कंस्ट्रक्शन अपडेट में जाएं तो लोअर ग्राउंड और ground floor plus first floor पर काम मुकम्मल हो चुका है। ये plaza ground floor plus seven का स्ट्रक्चर है। इन्हीं विलास के साथ मस्जिद है जिसके ऊपर काम मुकम्मल हो चुका है। अब जो आप अपनी स्क्रीन के ऊपर ज़मीन देख रहे हैं ये है सेक्टर आई। सेक्टर आई में capital smart city बहुत जल्द अपना one capital apartment project launch कर देगा। वन कैपिटल इटली से डिज़ाइंड बहुत ही खूबसूरत अपार्टमेंट प्रोजेक्ट है जो कि लग्जरी में अपनी मिसाल आप होंगे। इसी वन कैपिटल के साथ सेक्टर आई में कमर्शियल हब बन रहा है जिसकी ज़मीन एक्वायरेशन अंडर प्रोसेस है। और अब जो आप अपनी स्क्रीन के ऊपर ज़मीन देख रहे हैं यह सेक्टर सी का सेकंड हाफ, जहां पर ज़मीन सारी प्लॉट्स के लिए मुख्तस की गई है। सेक्टर सी के तमाम प्लॉट्स सोल्ड आउट हैं और यहाँ पर तमाम प्लॉट्स रीसेल में forty five lakh rupees plus minus में मिलते हैं। overseas east के तमाम रेजिडेंशियल और commercial plots subject to availability हैं और बहुत ही लिमिटेड लॉन्च हुए थे, इसलिए काफ़ी सर्च के बाद इसको ढूंढना पड़ता है। पूरी capital smart city में वाहिद ब्लॉक जिसका सेवेंटी परसेंट एरिया पोजेशनेबल है, इसलिए यहाँ पर चीज़ें बहुत ही रेयरली मिलती हैं। overseas east की बैलेटिंग दो हज़ार उन्नीस दिसंबर में हुई थी और बहुत ही शॉर्ट टाइम में overseas east सोल्ड आउट हो चुका था। और अब जो आप ये गोल दायरा अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं लेफ्ट साइड के ऊपर, यहाँ पर तीन कनाल के कमर्शियल प्लॉट्स आएंगे जिसको सोसाइटी ने अभी तक लॉन्च नहीं किया। सेक्टर सी फुली पोजेशनेबल है तो सही, पर इसका एक और एडवांटेज ये है कि इसके सामने एक बहुत ही खूबसूरत झील भी है। लामेर डिस्ट्रिक्ट जो कि यू ए ई से इंस्पायर्ड यहाँ पर लॉन्च किया जा रहा है, उसके करीब तरीन capital smart city का सेक्टर सी overseas east का बहुत ही प्राइम सेक्टर है। पूरे overseas east में सबसे ज़्यादा high rise buildings sector C में ही हैं, जिसमें लेक व्यू हाइट्स के चार प्लाजाज और तीन कनाल के छः कमर्शियल प्लॉट्स हैं। सेक्टर सी की एक और सबसे बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ वो ये है कि इसके अंदर एक भी चार मरला और आठ मरला का कमर्शियल प्लॉट नहीं है। और अब जो आप अपनी स्क्रीन के ऊपर सेक्टर देख सकते हैं यह है सेक्टर एच, जिसका तस्करा हम सेक्टर डी के बाद करेंगे। यू के बेस्ड कंपनी ट्रैवलिस्ट ने capital smart city का सेक्टर डी पूरा का पूरा ख़रीद लिया था और इसमें एक्सक्लूसिवली विलाज ही लॉन्च किए गए थे। ये gated community within gated community, यानी कि चारों तरफ से इसकी चार दीवारी होगी, सिंगल पॉइंट एंट्री और एग्जिट होगा और पूरा ही सिक्योरली गेटेड ब्लॉक होगा। ये विलास तमाम सोल्ड आउट हैं और रीसेल पर अवेलेबल हैं। इन विलास में स्टैंडर्ड फीचर से लेकर फुली ऑटोमेशन ऑप्शंस की अवेलेबिलिटी भी मौजूद है। इसी सेक्टर डी में ग्राउंड प्लस सेवन का हार्मनी हाइट्स अपार्टमेंट्स भी बन रहे हैं। हार्मनी हाइट्स अपार्टमेंट्स को अभी तक सेल आउट नहीं किया गया।
ये आप देख सकते हैं जैसे जैसे क्लाइंट्स अपनी इंस्टॉलमेंट्स पे करते जा रहे हैं, यहाँ पर इनके विलास की कंस्ट्रक्शन शुरू हो चुकी है। करंटली capital smart city अपनी फुल कैपेसिटी के ऊपर अपने प्रोमिसेस को डिलीवर करने में लगा हुआ है और मौके पर जब भी आप कंस्ट्रक्शन डेवलपमेंट आके देखें तो I am damn sure कि पाकिस्तान में कोई भी प्रोजेक्ट इतने वास्ट स्केल के ऊपर इतनी हैवी मशीनरी लगाने में एक भी प्रोजेक्ट आप नाम नहीं ले सकते जिसने इतने मैसिव स्केल के ऊपर डेवलपमेंट मशीनरी डिप्लॉय की हो। तीन इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ का यहाँ पर लेकर आना और इंटरनेशनल हॉस्पिटल्स को लेके आना, ये क्रेडिट capital smart city की मैनेजमेंट को ही जाता है कि जिन्होंने इतने मैसिव ब्रॉड थिंकिंग को अपने नज़रिए में रखा। ये ज़मीन जो आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं ये है सेक्टर एच। रिसेंटली इसकी लैंड को एक्वायर्ड किया गया है, जिस पर बहुत तेज़ी से चार माह के अंदर इन्होंने तमाम अंडरग्राउंड लेंस का काम मुकम्मल किया और स्ट्रीट पर एसफॉल्ट का काम किया। बीच में जो आप ग्रीन पैच देख सकते हैं, यहाँ पर सोसाइटी अभी तक लैंड एक्वायर करने में नाकामी में रही है और इसकी भी बहुत जल्द उम्मीद की जाएगी कि सोसाइटी यहाँ पर लैंड ख़रीद ले। सेक्टर एच का forty to fifty percent area possessionable है। तमाम प्लॉट्स resale में हैं और चौबीस से पच्चीस लाख रुपए का यहाँ पर प्लॉट है। पाँच मरला का ब्लॉक है सेक्टर एच। पाकिस्तान का कोई भी हिसाब ले लें और वहाँ पर डेढ़ लाख कनाल का कम्पैक्ट लैंड ले लें, ऐसा हो ही नहीं सकता। इसी तरह लैंड एक्वायरेशन एक हकीकत है, slow and pain taking procedure है। यही वजह है कि ये आप स्क्रीन पर जो ज़मीन देख सकते हैं ये सेक्टर जी overseas east की है, जिसकी लैंड capital smart city की मैनेजमेंट अभी एक्वायर करने में नाकाम रही है। निगोशिएशंस एक पेन्स टेकिंग प्रोसीजर है और ये पाँच मरला का ब्लॉक मास्टर प्लान पे बड़ी प्राइम लोकेशन पर, लेकिन हकीकत में अभी लैंड एक्वायरेशन के फेज़ में है। जिस तरह capital smart city की मैनेजमेंट ने रिसेंटली सेक्टर एल को ख़त्म कर दिया है overseas east में और उनको प्लॉट्स की एलोकेशन overseas central में की है, इसी तरह capital smart city की मैनेजमेंट कमिटेड है आपको हर प्लॉट के अगेंस्ट आपको प्लॉट पोजीशन देने में। को ऐसी कोई बात नहीं है कि आपने प्लॉट ले लिया और यहाँ पर ज़मीन नहीं है तो शायद आपको कभी ज़िंदगी में प्लॉट ना मिले। capital smart city आपको प्लॉट रीलोकेट करके देगी, लेकिन कब्ज़ा ज़रूर देगी और रीलोकेट भी किसी बैक साइड पर नहीं, बहुत ही प्राइम लोकेशन पर करके देगी। अब जो आप स्क्रीन के ऊपर ज़मीन देख रहे हैं ये है सेक्टर ई overseas east का। सेक्टर ई के सामने बुलेवार्ड फेसिंग इनके विलास तामीर हैं और सेक्टर ई में भी एक छोटा सा पैच है जिसके ऊपर डेवलपमेंट का काम अभी मुकम्मल नहीं हुआ। वजह सिर्फ एक, वहाँ पर भी लैंड एक्वायरेशन का प्रोसीजर अभी अंडर प्रोसेस है। और ये वो मकामी आबादी जो कि एक हकीकत है और जिनसे नेगोशिएशन करके उनकी ज़मीनें लेनी है। सेक्टर ई सेवेंटी परसेंट पोजेशनेबल है। Underground sewerage, electricity, गैस और पानी की लाइंस बिछ चुकी हैं और प्लॉट यहाँ पर चौबीस से पच्चीस लाख रुपए कैश पर है। करंटली सेक्टर जी वाहिद ब्लॉक है पूरे capital smart city के overseas east का, जिसकी अस्सी टू नब्बे परसेंट लैंड अभी एक्वायर्ड नहीं कर पाए। इसी के साथ सेक्टर एफ है capital smart city के overseas east का, जिस पर habib Rafique की मैनेजमेंट और इसी एफ के साथ गवर्नमेंट की लैंड है, आपस में नेगोशिएशन चल रही हैं। गवर्नमेंट अपनी हदूद को डिफ़ाइन करेगी, जिसके बाद सेक्टर एफ में जितनी भी अवेलेबल लैंड होगी उस पर डेवलपमेंट का काम शुरू हो जाएगा। अभी ऐसे तीन ब्लॉक्स हैं जिस पर मुकम्मल काम नहीं हुआ। सेक्टर एल जिसको रीलोकेट कर दिया गया है ओवरसीज़ सेंट्रल में, सेक्टर एफ जहां पर गवर्नमेंट के साथ नेगोशिएशन चल रही है एज़ पर दी मैनेजमेंट, और सेक्टर जी जहां पर लैंड अभी तक एक्वायर्ड ही नहीं हो पाई। ये मकान जो आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं ये सेक्टर जी में है, जिसकी लैंड अभी तक एक्वायर्ड नहीं है। इसी के साथ आप जो देख सकते हैं स्ट्रीट्स पर काम हो चुका है, एस्फॉल्ट का काम हो चुका है। यहाँ पर सेक्टर एच है, ये ज़मीन का पैच जो एक्वायर्ड नहीं है। यहाँ पर सेक्टर आई के साथ कमर्शियल हब बनना है, ये उसकी ज़मीन है जिसको बहुत जल्द सोसाइटी शायद एक्वायर कर ले। उसके साथ ये जो आप झील देख सकते हैं बीच में, और ये रिमेनिंग लैंड जो सोसाइटी ने एक्वायर कर ली है, यहाँ पर आपका वन कैपिटल के लग्जरी अपार्टमेंट्स की तामीर हो जाएगी। और उसके साथ सेक्टर जे एक कनाल का। जी व्यूअर्स, ये थी आज की वीडियो। capital smart city के मैनेजमेंट अपने प्रोमिसेस डिलीवर करने के लिए बेतहाशा कोशिश कर रही है। इनको इनका ड्यू टाइम दें, देर है अंधेर नहीं, प्लॉट तो आपको ज़रूर मिलेगा। सेक्टर एल इसकी बहुत बड़ी एग्जांपल है कि जहाँ जहाँ capital smart city challenges को फेस करेगी वहाँ आपको प्लॉट ज़रूर रिलोकेट करेगी, लेकिन आपको प्लॉट ज़रूर देगी और पहले से बेहतर ऑप्शन पर, लोकेशन पर देगी। ऐसी बहुत ही कम प्रोजेक्ट्स हैं जो शॉर्ट टर्म में आपको इतनी मैसिव स्केल पर डेवलपमेंट के लिए मशीनरी डिप्लॉय करें, शॉर्ट टर्म में आपको पोजेशन दें। पाकिस्तान में रियल एस्टेट की यही हकीकत है कि सोसाइटीज़ अपना ड्यू टाइम लेती हैं और अच्छे प्रोजेक्ट्स आपको प्लॉट ज़रूर एलोकेट करते हैं और अच्छा रिटर्न भी देते हैं। habib Rafique का प्रोजेक्ट जिसने स्मार्ट सिटी का कॉन्सेप्ट पाकिस्तान में लेके आए, habib Rafique का ही प्रोजेक्ट है जिसने पहली दफ़ा capital smart city या किसी भी रियल एस्टेट प्रोजेक्ट के लिए एक्सक्लूसिवली डेडिकेटेड इंटरचेंज लिया। आप प्लॉट लें या ना लें, मोटरवे पर जब भी गुजरेंगे एम टू पर आपको capital smart city की इंटरचेंज एक हकीकत बनती हुई ज़रूर दिखेगी। This is Amir Rafiq signing off. Channel को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो पे दिए गए नंबर पर राब्ता ज़रूर करें और, और अपनी राय का ज़रूर इजहार करें। Thank you, अल्लाह हाफिज़।